हिमाचल प्रदेश में एक दिल दहला देने वाली खबर सामने आई है जिला हमिरपूर में एक तीन साल की मासूम बच्ची को आवारा कुत्तों ने नोच नोच कर मार दिया परिवार वालों के सामने ही करीब पांच कुत्ते बच्ची को सौ मीटर दूर तक घसीटते हुए ले गए काफी देर तक परिवार वालों ने कुत्तों को भगाने की कोशिश की कुत्तों पर पत्थर भी बरसाए लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी कुट्टों ने बच्ची का एक कान पीठ का कुछ हिस्सा या यूं कहें कि शरीर का काफी हिस्सा नोच खाया था इन आवारा कुट्टों ने बच्ची की टांग की हड़ी तक निकाल दी थी मामला नगर परिशद हमीरपूर के वाड नमबर 8 का है नियानगर में तीन साल की एक बच्ची को आवारा कुत्तों ने नोच नोच कर मार दिया ये बच्ची जुगी जोपड़ी में रहती थी जननाया उपे गने मखुदी चुगी मंख Σब्सक्ता सब्सक्राइया 1 बादट दो प्टाह सब्सक्राइया घड़ी में प्लिदें बच्ची में पटानि पटानिक स्वानितिर के अगी कि है अम तो इधर गया मैं फिर देखा है उखारा उखरा हुखे इधर आही स्वारे लड़की पारते है कि भी स contris मतलब हमेंने को अधर गै तो मतलब तो मैं उदर से दोड़ती दोड़ती अपनी जिल्गी के पास आई तो उदर से सारे बंदे निकले उसको अटाया फिर बगाया उनसे ऐसे गटना हुई कि तेले मेरे से कब की लेकले कुति है शोने क्या किया कि अभी बचर बच्चे को उठा कैलेगी देखां तो मार दी भी बैस कि लड़की वर यहां इतने देर को मतलब उनके घर वाले सारे दौड़के गे उतनी देर को बच्ची को फोंने सा्वा जान तो पूरी खाली थी उसकी कोई तुनिया पहले पहले कोई नीं सर अभी इतने शाल हो गए कोई नीधा अभी जो बजार से जबारा कुछ्टें उन्होंनों आके प्छिए सारे मतलि इसको जो है मतलब खाली मतलों इसको नोच-णोच के बुरी तरह से और ब